एक हजार पाँच इसापूर्व साल पहले पल्लव राज्य में इलम मुरई नाम की राजा राज्य करते थे उस समय मजबूत सैननिबल वाला राज्य था सोलंगापुरा जहांके महाराजा ने पल्लव राज्य से युद्ध करने का ऐलाम कर दिया इस युद्ध को जीतने के लिए एलम मुरई राजा ने बन देवी की पूजा करके एक हरे रंग के हीरा को प्राप्त किया जिसे उन्होंने अपनी तलवार पीचेश होगाru उसी तलवार से उन्होंने सुलंगापुरान के राजा को युद्ध में हारा दिया इतना ही नहीं उन्होंने उसी तल्वार के बल पर आसपास के राज्यों पर भी विजय प्रास्ट की और बारी बारी से अपने सारे शत्रों को हरा दिया उस हीरे की वजह से ही इलम मुरई नाम का छोटा राज्य एक बड़ा सामराज्य बन गया वैसे तो राजा का मंश बहुत बड़ा था लेकिन उन्होंने उस हीरे को किसी को नहीं दिया और अंतिम समय तक उसे अपने साथ ही रखा उनकी इस इच्छा का सम्मान करते हुए उनके परिजनों ने उनकी मृत्यू के पश्चा हीरा जड़े हुए तलवार को उनके साथ रखकर उन्हें समाधी दे थी ऐसा माना जाता था कि राजा की आत्मा उस हीरे की रख्षा करती थी इसलिए किसी ने भी उसे पाने की कोशिश नहीं की कई सालों बाद सन 1990 में सुंदरम नाम के एक प्रोफेसर ने राजा की समाधी को धूड़कर उस हीरे को हासिल किया उसके बाद वो हीरा बहुत से लोगों के हाथों में गया और फिर आखिर का प्रौब्स प्रौब्स ऩर दो बाद प्रौब्स कि थे टेमें पुल्च सब्सक्रादाटेटेटन्ध कर दिखे है। वे… लेयव…. क्या ये? ईपने कर देखे थे भादी सब्सक्रादोग एए एडियेट, गाड़ी किनारे करना, बहरा है क्या, एए अगल होगी है क्या मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, तुम मुझे छोड़कर तो नहीं जाओ कि ना, तुम अगर चली गई, तो मैं जी नहीं पाऊँगा, मैं मर जाओगा अमा, अरे क्या कर रही हो, यहां मैं काम कर रहा हूँ और तुम ठक ठक किये जा रही हो, बंद करो उसे यह लो, तुम्हें गाउं से आये हुए, दो महने से जादा हो गए, हमेशा कहते रहते हो, काम सिखूंगा, काम सिखूंगा, अगर ऐसे ही चलता रहा, तो मेरी तरह, बाल पक जाएंगे भाई, मैं तो स्पॉर्ट पर जाना चाहता था, लेकिन आपने ही मना कर दिया था, ऐसा क्या, भाई, आज शाम को ही चले जाओ, ठीक है, वहां जाकर तुम्हें काम क्या करना पता है न, तो सीधी तरह काम करके वापस आ जाना, समझ गया न, समझ गया, मैंने तुम्हें यह तिरुनगर के बस टॉप पे वो लड़की जो मिली थी, वो तुम्हें अपना दोस्त बता रही थी, वो, कुछ नहीं भाई, मैं तो बस ऐसी देख रहा था, ऐसे देखनी की क्या ज़रूरत, बातें करो और आगे बढ़ो, जैसे ही यह उमर निकल गई न, उसके बाद, कोई भी कॉंसिलर की से भाव देती है, एक आंकर तो सिधा जाके स्ट्रेट ले और वहां से एक लेफ्ट आता है, फिर वाँ, सुन रहा है क्या, सीधा जाके राइट ले दिखा है, चलो जा, सच में बहुत अच्छा दिखता है, कहीं तू आगर तो नहीं हो गया न, अब, तु तिरुपर से यहां पर क्यों आया, बताना मुझे, स्मगलिंग करके पैसा कमाने के लिए, बोल तो ऐसारा जैसे शेविंग करके नहाने के लिए, स्मगलिंग बे, स्मगलिंग, तेरी हाला देखकर मैं तुझे यहां पर लेकर आया, मैं तेरी को रास्ता बता रहा हूं और वो है कि मेरी हजामत कर रहा है अभी जो मैं बोल रहा हूं उसे ध्यान से समग्लिंग तीन तरखी होती है कौन से तीन तरखी बोलता हूं लेवल वन में ऑपसेट पार्टी को कन्फर्म करने का हूं चला जा हूं कि लेवल डू है कोड़ वर्ड कन्फर्मेशन हूं मच्छी का सालन कुछ बूलेगा यह क्या है कोड़ वर्ड है क्या टून रहे हूं सर एक मिनट्स एक मिनट्स एक मिनट्स एक मिनट्स पुली स्टेशन में साब अमरा इस जदार कर रहे हैं चल्दी करो पुली स्टेशन चल्डाए कि नहीं सौरी सर् हेलो इन लोगों की बॉड़ी लेंग्वेज तो सही नहीं लग रही है हां Catch कर दो पर एक मिस पाण के रहे हैं पैट-पैट-पैट पैट पड़ी एए पैट चल्दी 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 एए चल निकल आजा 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 यह थर्ड ले बच्छा रो रहा है ग्वाटर पिलादो परीदे मैं यहाँ पहुंच जाओंगा सोचा नहीं था ना पकड़े गया वेटा सर थैंक्यू सर आपने अपना रिकॉर्ड बना लिया एक्समें ड्यूटी सर सर फस्ट टाइम उन्हें पकड़ने गया था तो रोड पेपिसल कर गिर गया था यहां देखिए यहां कट भी गया है सीद प्लड़ी क्रीमिनल सर तुम लोग रामदास ग्रूप से हो ना सर हां सर एड़ा है क्या कि मिश्टर निल कंट सब इसकी कितनी कीमत होनी चाहिए है कि सब यह सब नकली है इसकी कीमत बीस हजार भी नहीं होगी ऐसे ही लोगों को पकड़ लिया कि तुम्हारे रामदास को अपने एक्स्पिरियंस से कुछ बड़ा काम करना चाहिए था ना कितनी बार समझाया तुम लोगों को लेकिन बात भेजे में घुसती ही नहीं कौन है सर यह हमारी गैंग में नहीं सर तो खुद तो किसी काम का था नहीं इसे भी अपने गैंग मे अब अब सिर्फ हंसता ही रहेगा क्या आपका काम छोटा है यह मैं जानता था लेकिन इतना गिरा हुआ होगा यह सोचा नहीं था यह दस-दस का काम मैं तिरुपुर में नहीं कर सकता था क्या यहां किस लिए आता यह कुछ भी मत बोल मुझे पूरे 40 लाक रुपियों की ज फटती है क्या किस से बात कर रहें पता है मैं यहां तक ऐसा ही नहीं पहुंच गया चाहो तो किसी से भी पूछ लो शुरुवात कम पैसों सही होती है उसके बाद में बड़ी रकम आती है तुरंत लाखों नहीं मिल जाते मुझे सिखा रहे है एक जमाना था जब बहुत पै अरे भाई यह क्या बोले आप इसने जो भी का उसके लिए से माफ कर दीजेगा हमने आज तक आपके लिए सारी चोटे मोटे काम किये हैं आप इसके लिए बस यह काम कर दीजे ना आपका बहुत बड़ा इसान रहेगा मैं अपने लिए कुछ नहीं मांग रहा हूं हां जो इसके लिए बैटो अरे तेरी यह आपने कोई देख रहा है यह कौने इसके साथ है पता नहीं अलो शुनो शुनो इसका नाम जान की है दो मेहने चे तुम इसके पीछे पड़े हो मुझे पता नहीं क्या ठीक है जो भी है इतने दिन से इसे देख रहे होंगे बात भी की होगी और आपका शादी का भी इरादा होगा लेकिन एक बात बता दू बात ऐसी है कि बहुत पहले ही हम दोनों की इं आखरी बार सुन जा रहा हूँ बोलिया ना चल अपने कल यहां से मैंने आपकी आवाज नहीं सुने एक बार मुझसे बात किजिये उतना ही बहुत हो गया आखरी बार नियुके अबर अरे मुझसेत का पागलाग लहाँ जाने दे स्वेश्चे याद रासे महाल रचे अवरम वह अधर अधर अभू याज अधर आपको पतायां था ना यह यह वो नाम है शंक शंक आपना इलक्ट्रोनिक के दुगान का सेट है ना उसीने मिलाया है अलके में मतले ना इसे इसे कोई चीज चाहिए उसके विलिए अपनी हेल्प लेने को आया है अगर अप उन्हें सब काम कर दिया आना तो अपने को अच्छा माल मिलेगा क्या क्या चाहिए जमतकारी हीरा है यह नहीं हो सकता सर अच्छे से सोच कर बताओ दस करोड जान का जोखी में सैर वो तु भी मानता है क्या मैं क्यों नहीं मानूंगा मैं अपनी मा की कसमखा कर कहता हूं वो आत्मा के अंडर में है, पर्सनली बोल रहा हूं, इस चमतकारी हीरे को पाने के चकर में आप दोनों अपनी जान मत गवा देना और कोई दूसरा काम है तो बोलो, ये चमतकारी सिख्य का काम मैं नहीं करने वाला हम बड़ा काम किया है लगी नहीं नहीं करेगा, अपना पैस अपने पस रख, उसे ये काम नहीं होगा भाई, इसी और को ढूंड़ो, मैं ये नहीं कर पाऊंगा भाई ये कोईन लाना, पातुर में जाके जैसे करते हैं ना उतना ही आसान है, भाई क्या, तुम्हें पैल्स के चकलिफ है क्या, तुम्हें पैल्स के चकलिफ है क्या, बॉल्षिट, मैं कौन हूं पता नहीं ना, पता चल जाएगा शार्प ड़्पोक है, एक भी आडमी में हिम्मत नहीं है देर इस वान, प्विंकल रामनाथ हेलो, क्यों है, अन्ना भाई से पूछोगे तो पता चल जाएगा, काम क्या है, एक गिल के बारे में बात करनी है, डील है, भाई को बताता हूं जा लाई नहीं है अलाना मैं दो यूनिट करेंट पर बाद किया, अरे उस करेंट को किसी गाओं वाले को देते तो वहाँ बल्ब जलता, बोल, बहुत है सोचता है तू, लोड कर दिया था, इसको तो पेला ही खत्म कर देना चाहिए था, बुलेट बर्बाद हो गया, भाई हमने कब कि नाई, मैंने बर्बाद किया, आगे से ध्यान रखना, भाई वो जॉन ने आपको बुला आ, बुलाया है भाई, डील के लिए बुलाया था ता इध अरे डील, डील के बारे में बा कुछ है पैसे मागने बाले है क्या इतना क्यले सरता है सीरा बात करके पैसे दे देना ये इतना आसान में ताहिए गया ये क्या हो गया यहां पर ध्यान नहीं रोड देख्टे आरही है क्या करा ये ये अबढ़े पोते हिए अभे पोते कि अबढ़े आइच कर दो तेरा जो यह दू महीने से लब चल रहा था ना यह जो अभी थपड़ पड़ा है ना अब उससे समझ में आ गया होगा कि अधर यह दर आए एक दम बढ़िया हूं यह मेरा दोस्ट शेर सिंग है ऐसा क्या अच्छा आज क्या कर रहे हो हां हम इशाकर जैसा चोटा काम चोटे पैसे आपने बास बड़ा काम है और बड़ा फाइदा भी तो रोगे क्या अरे जा पे तू तो अपना काम पहली सी जान है रहे है कैसा काम है कि अधर तू यह डीटेल की पुछ रहा है यह तो आपने बास को पुछना चाहिए ना अब बोलूंगा तो वो सुन लेगा क्या अरे पर अब है मैं आगे जाओंगा तो तू मेरे पीछे आए गाई ना किसकी लिए अब सुन आज के बाद मैं जो याई ट्विंकल भाई नहीं है क्या तो इतना बड़ा आदमी है क्या यह बाई का स्टाइल है ले बात कर मैं पिंकल रामनाथ बोल रहा हूं है मैं जॉन बोल रहा हूं वह जगन भाई के पास अपनी पार्टी चाइना की है बहुत बड़ा ओफ़र है जैसे इन्होंने बोला मैंने आपको फोन लगा दिया भाई गन कल चाइना वाले नो दिखाया न यह उससे भी एडवांस है वो चाइना से कितने बजे आया तुम से कितने बजे मिला तुमने क्या-क्या डील की सब जानता हूं जॉन मुझे पता है कि तुम बहुत बड़ा अपी बनना चाहते हो लेकिन उसके लिए किसी से भी हाथ मिल जालोगे तुम कि वो मेड़िन चाइना था कभी नहीं फटेगा और मैं मेड़िन इंडिया जब चाहे फट सकता हूं कल सुबह तक वो इस देश में नहीं रहना चाहिए और अगर वो रहा ना तो तुम नहीं रहोगे यही बुचानी इस बार में फिर से बता रहा हूं तो यहीं रूप में डील करके आता हूं है तुझे क्या पता डील के बारे मैं कैसे करता हूं तुझे जा रूप रूप यही बुचानी फिर से बारे में देशिति हम इस अधूना में रूप करें दो झाहिए भार में पर वार्व में रूप रूप रूंट अपने निची कूपम रामदाश भाई के ग्रूप से वो कुची चॉक्लेट क्या है जा जा बाँबडी बात है रिस्क ही बाँग ज्या हाँ रिस्क तो ज्यादा है इसलिए तो कोई आया नहीं लेकिन हम करेंगे ट्राफिक रोड पर गाड़ी चलाना सबका काम नहीं है कहानी अच्छे लगी तेरी असलियत जानता है क्या बोलो ना सर कर दूंगा मैं चमतकारी हीरे वाला क्वाइन क्या कहां चमतकारी हीरे वाला क्वाइन चमतकारी कोईन कर दूंगा सर चलेगा एक बाद समझें दिसमें मेरा कोई रोल नहीं है तो इस भाइवाई से बात कर ले ना डील कितने गए पता कितने गए दस करोड़ दस करोड़ भाई साब मैं बात करेगा वैसे ये डील किसके उपर है वो कोई चमतकारी सिक्के की बात कर रहा था क्या हुआ चमतकारी सिक्का हाँ बाई चमतकारी सिक्का चमतकारी सिक्का ज्यादा पकावमत पहले बात क्या है वो बताओ इसी तरह से बीस साल पहले एक चमतकारी सिक्के को ढूड़ने के लिए दस लोगों ने जिम्मा उठाया था, और वो दसो पांचवे दिन ही इस दुनिया से ही उठ गया, किसने उठाया? इलम मुरेई के राजा ने, इलम छोड़ो ना उसे, और सुनो, उस सिक्के को भूल जाओ, वरना हम सब को उठना पड़ेगा, अरे जाओ यार, मैं नहीं मनता इसको यह देखो, तुमारी तरह ही बहुत से लोग भरोसा नहीं करते थे, उनका भी यही आल हुआ, सारे लोग साफ हो गए, एए, उस सोनु के बाप का नाम क्या था? हा, जिन्ना, उसका भी वही हाल हुआ, एक होते, दो होते तो समझ में आथा, पूरे एक सो बतिस लोग मरे हैं, और पता है कैसे, सारे के सारे एक्सिडेंट से, एक्सिडेंट से? और क्या, एक ही गाड़ी, एक ही गाड़ी ने सब को मार दिया, लेकिन अभी तक उस गाड़ हमको मार देगा ना, अब, एए, इसे जरा अच्छी तरह से समझा ना, एए, तुझे भरुसा नहीं है न, उन्हें 132 लोगों मेंसे, मेरे मामा भी थे, भाई, आप मेरे साथ आ रहे हो या नहीं, एए, ये तो पागल हो गया, ये सुनने वालों मेंसे नहीं है, भाई, वो आप जो 132 बोल रहे हो न, जो चमतकर इस सिक्के को हाथ लगाने से मर गए, उसका आप सबूत दे सकते होते हैं, उन्हें सुबूत चाहिए, किताब में लिखा है न, भाई, एक बात समझ लो, बुरे वक्त पर सब अच्छी बाते करते हैं, और अच्छी बाते करने वाले को ठीक है भाई, यह बुक में ले जा रहा हूँ, मेरा साथ देते पांच करोड दूँगा, अगर इनकी साथ रहेगा तो जिन्देगी भर कुछ नहीं कर पाएगा, तो फैसला कर तुझे क्या करना है, मैं चलता हूँ भाई, इसे इतना सम्झाने के बाद में कोई फर्क नहीं अब जोकर आ गया तु, मैं जानता था तु जरूर आएगा, यह कंडिशन है, पहले अंदर तु आ, औरे बोब्रे, दो ही दिन में इतनी डीटेल्स कलेट कली तुने, पड़ी से, चमतकारी सिक्के से एक आदमी की मौत, चमतकारी सिक्का आर्केलोजिकल डेपार्टमेंट क हाथों में चलागे, तो अगर हम इन लोगों को पकड़े, तो वो सिक्का में मिल सकता है, वो जो 132 लोग मरे है ना, तो उनमें से एक आदमी बच गया था, मैं उसे की बात कर रहा हूँ, अब क्या करें, ए इन में से जो बचा था ना, यह है वो, पांडुरंग, यह इन सब कोई कंडिशन के बारे में बोल रहा था, मारवन नगर में मेरी पैचान का एक तांतरिक है, हमेर जाकर उन से बात करी चाहिए, उससे हम जाकर क्यों बात करें, ए तांतर के बारे में ऐसा वैसा कुछ बोल मात, तुझे पता नहीं हो कितने बड़े आदमी है, अच्छा, मेर बड़ा जाने वाला, चल बैठ, लेकिन एक बात है, हम लोग वो चमतकरी सिक्का लेने के लिए जा रहे हैं यह उनको जरूर बोलना, बोलो, बाबा एक पत्थर निखालने का है, कैसा पत्थर, रुख जरा, हम लोग उतना डिटेल में बता सकते, समझ लीजिए, वो कोई प टाइम हो रहा है, जल्दी से मंतर बोलकर उसमें सुई चुब हो देना, मैं डॉक्टर की सुई को बरदाश नहीं कर पाता हूँ, और इसमें क्या सुई लगाऊंगा, वो भी आत्मा है, आत्मा क्या तुझे खाने को आने वाली है, तो डालना, कुछ नहीं होगा, प्लीज क अब आपक्ता हो, वेसे हिन एक सु बतीस लोगों में से बुलाना किसको है, किसी दुकान का उत गाठा नहीं करने सबसक्राइएं, किस को बिला लाने किसी गोला ले यार, कौन है वो, वो अग्ने कोई वह नहीं है, मेरे हमने छिमत कारी सब्थिक्र को हाथ लगा Jadi, अब पहले गुर्प मर रहा होगा नहीं यार तेरा मामा अब यह बिना पहचान के लोगों को बलाने सचाहे कि इसको बला लिते हैं यहीं कई पर गूंगता रहेगा जितंबरम हाँ यह वह अपना रामदस भाई है ना हाडड़ा के वज़े से वह मर गया तुम्हारा फोन ट्राय कर रहा हो सुछ आपा रहा है अरे बहां वह बुट्टी अकेली है चलो ना यार बहाई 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 अरे देखो क्या हो गया अरे मुझे चोड़का चला गया तो इसको पूछो इसको पूछो बहाई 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 कर दो कर दो कर दो दो SHERA कर दो कर दो कर दो कर दो मैं भी सही थेक्स नहीं ने काया था का लगा कुछे। कॉ और भूपता कैसे हो भाटी आपको आलाको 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 एलंगो क्या हुआ तुझे चुल्ला क्यों रहा है आपने पीछे देख नमस्ते भाई नमस्ते रामदास भाई है क्या हुआ कान में बहार मिट्टी है निकल गई कुल ही तुद अफना है था नौ फिर वापस कसे आगा अरे सुनो कोई बस वगेरा मिलेगी क्या बोल्या भाई इनकी आवाज भी बदली-बदली लग रही है आवाज बदली लग रही है अब सही है यह पताओ तुम लोग मुझे भाई कहके क्यों बुला रहे है मैं तो तुम्हारा मामा हुना अरे वही मामा मामा चिदंबरम मामा अब यह क्या हो गया यह तेरा वही मामा है क्या वह निम्बु घुमाई नहीं तो फिर यह मामा कासे आ गया अरे कैसे बातें कर रहे हो तुमने मुझे यहां बुलाया तब ही तो मैं आया, नहीं समझे, ये देखो, अब समझे, तो इस तरह से मेरी रूफ इसके शरीर में आ गई, निम्बू डाला तो डाला, लेकिन ये तो सोचना चाहिए था, कि निम्बू जिस पर रख रहा हूं, उसका चेहरा मोरा कैसा है, बता है, वहां से आते वक्त, रास्ते में कितने कुट्टे बहुख रहे थे, वक्री चिलाएगी क्या, तुम लोग कहीं मुझे भूत तो नहीं समझ रहे, तो आओ ना, मेरे पास बेच, आओ ना, चलो, आओ, ये क्या है, तुम अभी तक चट्टी में घूम रहे हो, बच्पन में भी ऐसे रहते थे, ये नौटी अट थर्टी है, तुम कुछ कहना चाह आते थे, उस नीमू में कुछ गडबड़े सोचा था, आपके डेड़ बोड़ी पर गिर गया, इसलिए हम लोग ज्यातना डर गए थे, सुनो, मैं भी तुमारे मामा जैसे ही है ना, तो चलो, हम उन्हें लेकर आते, ठीक है, किसको, अरे उन्हें ही, तुझ अबी तक समझा सबसे पहले तो मेरे तीन दोस्त है, उन्हें यहां पर बुलाना है, क्यों हो, एड्रस देज़ते हैं वो लोग आ जाएगे आपर, क्या प्रॉब्लम है, लेकिन देंगे कैसे, वो लोग तो आत्मा है, क्या का, वो लोग आत्मा है, हाँ, बेटा, हम चार पक्के दोस्त थे, हमेशा साथ हैते थे, इसलिए साथ ही गुजर भी गए, अब मुश्किल क्या है, कि वो लोग मेरे बिना वहां रह नहीं सकते, उन्हें यहां लाना पड़ेगा, तो उसके लिए क्या, अब आयलाइन पर, तीन बॉड़ी चाहिए, अरे डेट बॉड़ी, जैसे मैं बॉड़ बॉड़ी, उन्हें लाना ही पड़ेगा, अगर नहीं लाए ना, तो देख लेना, आप अकले नहीं रह सकते हैं, हमको क्यों घसीट रहे हो, बांजे, मेरी बात तो सुनो, इस निम्बू को कोई भी हाथ में रखकर मुझे, बुलाए तो मैं आ जाऊँगा, ये क्या लड़ ठीक है, चलिए, कहाँ चलो, लाज ढोनने क्या, अहाँ चलो, अरे बांजे, प्रुकुर को एक मिलने वाला है, सुनो ना, वह चाको लेकर आओ, ये लीजी, बाबा, काम तमाम कर दो आज, ये हंसरा है पंडीजी, जरा जोर से घुसाइए ना, कुछ नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, अरे इसके साथ कुछ नहीं हो सकता, कुछ नहीं हो सकता, इंसान के शरीर में अगर आत्मा गुसेगी, तो उसकी जान को खत्रा हो सकता, लेकिन ये आत्मा एक मुर्दे के शरीर में है, इसलिए इसे कोई तकलिफ नहीं होगी, प्यास लगेगी, इसे कुछ भी नहीं चाहिए, दिखने में तो ये इनसान है, लेकिन है तो मुर्दा ही, वो सब तो ठीक है पंडी जी, लेकिन ये और तीन मुर्दे मांग रहा है, अब क्या करना पड़ेगा पंडी जी, सुना, बात अपने हाथ से निकल चुकी है, अपने स्वाइदे के लिए तुम लोग इसे बुलाए हो, तो आब इसकी बात सुननी ही पड़ेगी, अगर ऐसा करोगे, तो ये तुम दोनों का काम कर देगा, अरे नहीं बाबा, इसका और हमारा कोई मेली नहीं है, मेल नहीं है, ये एक छोटा शैतान के जैसा है, जिस काम के हो, बिना कि ये ये चाहेगा नहीं, इसलिए कोई गलती नहीं करना, अरे वहीं से बोलिये ना बाबा, सब आमने सामनीतों बैठे है, ऐसे फेस चिपका के क्या करने वाले, ये कोई खेल नहीं है, अम आवस्या में अभी सिर्फ दो ही दिन बचे है, ध्यान रखना, हुआ हाँ है, चुक्ता उर्फ 550 बाबने को अरे, क्या हो अरे पर दो jets संहाँ है, पर बाक पज़ाया हुआ है हुआ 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 है क्या हुआ है वह पांजे कोई बुरा सपना देखा क्या कुछ नहीं है मैंने तुम दोनों का सिर अपने हाथों से पकड़ा और तुम दोनों मिट्टी बनकर हवा में उड़ने लगे यहीं देखा न कोई बाद अच्छा यहां सो राज क्या आप ने जो कहा अगर वो मुर्दा में आपको दोगा तो आप चले जाओगे क्या क्यों तुम्हें वो सिक्का नहीं चाहिए क्या नहीं आप से चले जाए बस एक क्या क्या rightphone और नहीं तो क्या तु जानता है इस काम में कितना खत्रा है पहले आत्मा से मार खाकर मरना पड़ता है क्या बता हूं तुझे तुम्हारी तकलीफ मैं समझता हूं लेकिन तुम चिंता मत करो मैं सब समाल लोगा सुनो, तुम दोनों को कोई तकलीफ दिये बिना मुर्दे महला कर देता हूं रुको बांजे जाओ उसे उठाकर लाओ ओए, क्या फुटबाद पर सोय आदमी कोई उठाकर लाने के लिए कह रहे हूं उसे मरे आधा घंटा हो गया है आपको कैसे पता कौन जिन्दा है, कौन मरने वाला है मैं सब जानता हूं मैंने जहां बताए था वहीं पर आये हूं ना तो सीधी तरह से जाओ और उसे उठाकर लाओ ए, चला ए, ए, एलनको, अभी आओ ना चला चला दे क्यों उठाया अरे वो नहीं, उसके बगलवाला बगलवाला कुछ पूछ रहा हूं क्यों उठाया भाई वो तुमारे बाजवाले को उठाता है सेल्वाराज का पोता है तू मर गया ये तो रात को ही मर गया इसले तो ले राया हूं चला उठा जल्दी चल जल्दी गाड़ी मिला सिल्वाराज का पोता ही है न तू अपने दादा को विखारी बना दिया इंसान नहीं शैतान हो तुम लोग साल दो हजार उन्नीस फरवरी की अठारा तारीख हुं अच्छा वो तारीख क्या अब बस ऐसे ही बोल रहा था मैंने उसे उसकी मरने की तारीख बता दी भाण्जे तुम्हारी भी बताऊं क्या पर अच्छे मामा आओ न तू अब अब अच्छे में टांट क्यों रहे उसे वही तो दूसरी डेट बॉड़ी है हाँ भाण्जे थोड़ी देर बाद वो मरने वाला है उसे बचा सकते हैं ना किसमत को कोई नहीं बदल सकता सिर्फ उसके पीछे पीछे चलते रहो अभी इंतिजाम हो जाएगा यहां पर पीकर मिकलने वाले बहुत हैं गाड़ी आगे बढ़ाओ थोड़ा स्लोच ना आपसे थोड़ा आगी जाने पूसे बस यहीं पर रोप दो थोड़ा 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 पर भी पर अगल ऑड़ा ओड्या जाओ, उसे उटा कर लाओ पकड़ी से जदी कर लाओ बेट जाबड़ी तीन ही चाहिए क्या, दोक और अकर कुछ कर लीजिये न, मुसीबत है यार, अगर दो मुर्दों के साथ पुरिस ने पकड़ लिया तो फांसी हो जाएगी समझे, उसके बाद उच्छे मत करे, इसी कभी भूलना पड़ेगा, अरे तुमसे बोल रहा हूँ, क्या हुआ, रुको तीसरा यहां मिलेगा, ठीक है, रुको जल्दबाजी मत करो, हाँ, काम हो गया, अब जाओ, क्या कर रहा है दो, वोट, जाओ, क्या कर वोट जाओ वोट, जाओ, दोटी समया कारे लाओ लाओएग येल् tsp जाओ लोटकाताए बड़ेग़े, जाओ़ेगाबार लाए़े वोट रूषता है जाओव दोटबसे को उे तोट इसंद़ को इस new गोट에서 और का फवेब दोट प्सक वाल भाबसे क citrusा लाग जान की कह हैं? वो आदमी और मुर्दों को लेकर अंदर गया अबीतक आया नहीं लेकिन अबीतक निकल नहीं रहा ऑई दर्वांदा खोलो अंदर मुर्दों को लेकर क्या करने हो देखो तोम किसी के साथ भी कुछ मिंधरो लेकिन वो लड़की चानकी मुझे वापस दे दो, वो सुसाइट करे थी फिर भी मैं उसे बचाने ही पाया, दर्वाजा खोलो ना, चिचानकी, चानकी, तुम वापस आ गई, मुझे पैचानते हैं, हम मिले थे ना, वो याद नहीं, बस टाओ, चानकी, बस एक ही बार बात करो ना, तुम्हारी आवाज में अब तक नहीं सुन पाया, चानकी, सिर्फ एक बार बात करो, अरे, तारी जाते, क्या चीए तुझे है, जाबी बीदे को, बड़ बड़ करते, दिमाग खाते रहता है, ये भगवान, गर्दन टूट गई, सुन लिए आवाज, क्या ये मट की आवाज में बद कर रही है, क्या हुआ बांजे, अगर आदमी आदमी की आवाज में नहीं बोलेगा, तो कोयल की आवाज में बोलेगा, क्या, कैसी बातें कर रहे हो, ये बुड़ाओ, बीड़ी है क्या, साला एकदम बीड़ी की तलब लग रही है मेरे को, वे दिराज, ये वो, अरे वेशमुनी है अंदर, जाओ जाओ, जाओ मिलो उसे, एक मिनट, एक मिनट, जरा देखने दो, क्या बात है, बहुत बढ़िया, परफेक्ट है ना, तुम्हारा काम तो पुरा हो गया, अब निकलो यहां से, कहां जाओ, कहीं भी जाओ, और वो चमतकारी सिक्का, वो सब मुझे नहीं चाहिए, लेकिन तुम निकलो यहां से, अरे रुको मेरे बात सुनो, मैं कोई बोतल का जिन हूँ क्या, कि जब तुम क कहोगे तब मैं चलाओंगा, जब कहोगे तब चला जाओंगा, इस कमरे में बैठ कर कितनी मुश्किल से मैंने तीनों बॉडी में आत्माय डाली है, वो मैं जानता हूँ, खेल नहीं था यह, यह जो बैठा है ना, इसका सिरालग था और धड़ा लग था, इसे नैला दुला कर, सेट करके 66 टांके मार कर इसके अंदर आत्मा को घुसाया है मैंने, तुम्हें खेल लग रहा है क्या, हाँ, मैं समझ गया, तुम्हें खेल ही लग रहा है यह, बांजे, चमतकारी सिक्का मिलने तक यह तिनों यहां से कहीं नहीं जाएंगे, तुम लोग जाओ, जाने बो आत्सी लगाई है, दो दो पुलिस के स्वाली, वो सब मुर्दे हैं, और दो दीरों में बाहर भागने लग जाएंगे, हम लोग बासवास नहीं मारेंगे, तुम्हारे जैसे ही हैं, कुछ भी हो, लेकिन तुम लोग मुर्दे हो, अब निकलो यहां से, यह, रवी, इसके ब प्लान बनाएंगे, सबज़ गया, अभी सब कुछ ठीक है, हलो, तुम लोग टेंशन मत लो, तुम्हें कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, हम साथ मिलकर उस सिके को ढूंडेंगे, सच्चिवा, देखा, मेरे बामा लाइन पर आ गया, अच्छा वो, और एक मुर्दे का क उस जगे को ढूंड़ना है, और चमतकारी सिके को लाना है, उनको क्या हुआ है, भाई, मैंने कोशिश करके देख लिया, कोई फाइदा नहीं है, अगर हम लोग पांच मिट पहले पहुचे होते, तो आत्मा घुच सकती थी, अभी क्यों डॉक्टर की जैसे बात कर रहे हो, वो मुर्दा है ना, जाने तो, अरे लेकिन चमतकारी सिके के बारे में तो उसी को पता है ना, तो फिर क्यों उनको छोड़कर इन लोगों के अंदर तुमने आत्मा डाला, अरे लेकिन, कब से देख रहा हो, तुम बहुत बोल रहे हो, जादा जबान मत चला हो, तू है, इसी तरह से खोदो, हाँ, ठीक है, जारा संबल के, सर पे लग जाएगा, तो टाका खुल जाएगा, क्यों भांजे, यह मेरा केटप क्यों चेंज कर रहे हो, आपको कोई पहचान ना पाए, इसलिए यह सब कर रहे है, ऐसा है क्या, तो कमल हासन के जैसा दिखना चाहिए, सब्सक्राइब, यह सब मैं नहीं पहन था, तुछी पहन से, मुझी लूंगी लाग कर दे, यह लूंगी मांग रहा है, देदे न अपनी, शूते से मारूंगा तुछे, आपी देदो, क्या वैदराज, अरे तेरी बाडी लड़की की है, तुझे यह सब पहनना ही पुरा दारू तो गले से दीक हो रहा है, अरे इसे पीने से नशा नहीं होगा, इस बेवकूफ को नहीं पता, यह औरेंज जूस है, क्या कहे रहो, औरेंज जूस, इसलिए नशा ही नहीं हो रहा है, क्या हुआ वेश्मुनी, ऐसे डर क्यों रहे हो, वो कोई गयर थोड़ी है, अपने सगे वाले हैं, ऐसा क्या है वेश्मुनी, यही है, चमतकारी सिक्का, वेश्मुनी, चमतकारी सिक्का है यह, अरे भाणजे, तुम लोग इसे फोटो में देख रहे हो, और हमने तो हाथ लगाया था, तब हमारी फोटो को हार पहनाई गई थी, हमें बता रहे हो, इस चमतकारी सिक्क्यों को हाथ लगाने वाले, सब एक ही गाड़ी में अक्सिडेंट होकर मर गए थे, ऐसा बुक में लिखा हुआ था, वो कौन सी गाड़ी है, क्या नंबर था, यह सब पता चलेगा, तो अपनी थोड़ी सेफटी हो जाएगी न, बांजे, मैं कैसे मरा था, वो मुझे याद नहीं, हम लोग रोड एक्सिडेंट में मरे थे, यह बात तो मुझे तुम से पता चल रही है, यह बात तो है, क्यो हो रहे पागल, तुझे कुछ भी पता नहीं, तो हम लोग मर गया है, क्या, जादा गर्दन मत उठा टांके गूण रहे है, वो सिर्फ इसे ही पता है, इसका नाम पांदुरंगा, अब इसे अगर उठा लिया जाए, तो समझो चमतकर इसी का में ले गया, लेकिन अपनी चाल, पुलिस को पता नहीं होनी चाहिए, उसके लिए हम सब को ट्विंकल की आदमी की तरा बदल लेना कोई भी अगिकत बता देगा, हाँ हुआ है कावन है आप लोग, शूट बूट पैन कर कड़े, आपने पहचाना नहीं, पहचाना नहीं, यह दिख रहा है क्या देखता है, क्या दिखता है, इस पिकर देख रहा है, पांजे, एक मिनिट ओफिसर, इसमें आने वाली आवाज को सुनो, चकलू, ट्रिंकल रामनाथ बोल ट्रिंकल रामनाथ, यह कोई प्ले स्कूल है, क्या बाई, शेहर में एक ही दो दादा है, तुम्हें पता नहीं है, क्या, दादा, मुझे नहीं पता, अरे, इतनी परेशानी से सूट बूट पैना, पसीना निकाल दिया, लिकिन उसका कोई फादा नहीं हुआ, कह रहा है, प्रोब्लम में आ जाएगा, तेरा भी पत्ता कट जाएगा, अब बल वो चमतकारी सिख्का कितर है, जो राज किसी को नहीं पता है, वो इसे कैसे पता चला, चमतकारी सिख्का, मुझे याद नहीं है, तकलू, तिरी बाईडी की याद आती हैं गे बराबर, हाल तुम्हें बड़ बड़ करके मेरा टाइम वेस्ट कर रहा है, बोला, जितना में चुपाने की कोशिश कर रहा हूं, ये लोग उतना ही मेरे पीछे पड़े हुए, चमतकारी सिख्का क्या, वो सिठार वेली पोस्ट ओफिस में है, उस टूटे फूटे पोस्ट ओफिस में रखा है क्या अब इस पोस्ट ओफिस में डाल कर रखा है, अभी तक उसे किसे ने छुआ रहीं, कैसा धिमाग लगाया है, है ना मिस्टर ट्विकल वो एक बहुत ही पुराना घर है, मिलकुल घंड़र की तरह, उसके अंदर ही पोस्ट ओफिस है और वहाँ पर बहुत सारे शील्ड रखे हुए है, उसी में से एक छोटे शील्ड के पीछे एक छोटा सा बॉक्स है, जिसमें एक जागी रखे है यह वही चाभी है, जिससे पोस्ट मास्टर के कमरे में रखी हुई लॉकर कुलती है जब उस लॉकर को खुलोगे, तो उसके अंदर से एक छोटी सी जोल्डी बॉक्स में है उसी जोल्डी बॉक्स के अंदर, वो जागी से रखे हुआ हुआ है क्यों भांजे इसे छूना था ना तुझे अरे ने ने मुझे जीने का शौक है आप ही देख लो अचा रहेगा मेरे मामा के साथ इजज़त से बात करने का अभी हम लोग 10 क्रोड के मालिक बढ़ गए मेरे मामा की वज़े से मामा मंदिर बनाने के चर्च बीच पर तीन कबरें खोद देना अबे तुझे दिमाग नहीं है क्या स्केच बनाने से लेकर पांडू रंगा को उठाने तक मेरा हाथ था लास्ट में तरे मामा ने आकर उसमें हाट डलके उसे उठानी है तो वह बड़ा अदमी हो गया क्या पांजे जरा इधर सुन यह कोई पेट में था क्या जो उल्टी क निकाल लेता है जमतकारी सिख्का है यह अईसे नहीं निकलने वाला था आँ मैं निकाल लेता यह देखो यह नहीं रहता ना तो इसकी बात सुनकर उस धोंगी पंडित के पाच जाकर आप लोगों को छोड़ो जान दो वांजे मामा क्या कह रहा है एक मिनिट मामा यह अगर पुर्स चमतकरी सिख्के को दू अधाता तो तु मर जाता यह बात जांके भी बोले चुने से क्या होने वाला है अगर हाथ नहीं तो पकड़ से उठाथा यह इतना सबकुछ किया है तो क्या मैं प्लान नहीं बना सकता बास बहुत हो गया कितनी देर से सुन रहा हूं यह सम मैंने किया प्लान मैंने बनाया मैंने किया तुमने किया ना लो पकड़ो इसे इसे मेरे बात किस ले दिया प्लान जे बांजे उठो ना क्या हो गया तुम्हें क्या कर रहे हो अरे जल्दी उठो बांजे हां यह हुई ना बात मामा मैं काओं भी अरे बिजली चली गई थी तुड़ गया था उठके बैठ जा मतलब मुझे कुछ नहीं हुआ अरे वो डुपलिकेट था मैंने इसे डराने के लिए फेंका था तो वो मिस हो कर तुम्हारे हात में आ गया क्या वो डुपलिकेट सिक्का था और नहीं तो क् अरे और पर छिपा कर हम सब को उल्लू बना गया जब मैंने वह पत्थर हाथ में लिया तो मुझे एक आत्मा नजर आई थी कौन वो अरे वो अपने तमिल भाई हैं देखो ने अरे उटना इतना सोईगा अभी तो उट जा एक चोटा चोड़ा पैग मानेंगे ना हम लोग अरे इससे तो हमने दफनाया था तो यहां कैसे अद्रेस के साथ में एकदम सही आया है और कि दर जाता तो तो तेरी बैंट बज जाती समझा अरे फिर इसे ले जाना पड़ेगा दफनाना पड़ेगा फिर से अरे उसके वज़े से मेरे काल में क्यों धूख रहा है ऐसे वक्त पर उसकी जो रक्षा कर रहे थे व्यापारी पाक्राइब उसकी कंप्लेंट पूलिस में निखा ली है पानुरंट जीता कहना है कि इसका दिम्मेदार राम नाथन है पुलीस उससे के खोज में लगदी हुई है क्या वो सिका तुन पाई है उसके अपने आद्मि अगर उसे पता चला होता तो वह कमिश्णर ओफिस तक चाता नहीं वहां का काम किसे ने असली चीज उठाकर किसे निवां ड्यूब्लिकेट रखा है अभी जो हमें ठूनना है वह उस आदमी को ठूनना है अरे क्या वाई पांडे ऐसे ही वाकिंग करते करते तुम्हें उठ भाई तू चाहे दे दे नमस्कार हमको पैचानते हो 1982 में आधी गाउं में पिरामीट का जाज करने गया था तो आपके जैसे ही लोगों ने उस गाउं में काम करने में मेरी बहुत मदद की थी अब वो लोग अभी जिन्दा होंगे इस बात की उम्मीद नहीं थी आप अभी जिन्दा हैं इसलिए आप उस गाउं के तो नहीं हो सकते इसलिए आप कौन है मुझे मालत है पीने का पानी तयार रखो उस चमतकारी सिख्ये को चुरा कर जिस आदने के नाम पर तुमने कंप्लेन किया है मैं वही ट्विंकल नाम नात हूं हां देखे यह बहुत ही गलत है मुझे किड्नेप करके लाते हैं इस कमरे में बंद करके रखते हैं मैं क्या कोई एंटीक पीस हूँ आपके लिए सुनो किड्नेप करके हम लाएं और भौक तू रहा अगर हमको तीन मिनट का टाइम देगा तो हम सब बोल देंगे हा तो बोल और हम कही कि हमरे पास नहीं है तो नाम किसका खराब तुम्हारा बहुते चालू है इसलिए अब हमने फैसला किया है कि उस चीके का मालिक हम होगे अब तू क्या करेगा बताओं कुझे अगवा करके कौन ले गया कितने लोग थे उन लोगों की कोई निशानी विशानी अग नहीं भाई नमस्ते नहीं किया था वो लड़का बिलकुल सही बोल रहा है मैंने तुम्हे नमस्ते नहीं किया था बहुते चालू हो तुम्हारा यह पुद्धान पहले जो आपके लिए बोला था ना अरे बाई अपनी लोग अपनी लोग हैं क्या चल्डा आ रहे हो रामनाद भाई हो ना तूम वो पूरी तरह से बदल गए कैसे न मैं ठीक होsed तुम कैसे हो तुम तम्हारी आंटोटी बदली-बदली लग रही हैं तुम्हारी आवाए बदलीवहश्टी यह जैन भूल गयes हो यह देखो यह क्या है जरा देकर बताओ ना ग है कई यहे चंध करीया यह नहीं डर यह जो यह जो हो कि संट करीस नहीं के बोल इनकी आवास मांधा जाकर यह whats तो अरे मेरे तो कुछ सवज भी नहीं आ रहा है यह डूपलिकेट सिके को किसने बनाया है जरा बताओ ना डूपलिकेट है हाँ वाह अच्छी कारीगरी जिसने भी बनाया है बहुत बढ़िया बनाया है आज करके कारीगर ऐसा काम बिलकुल नहीं कर पाएंगे इसे बनाये 20-25 साल तो जरूर हुए हो गए उस वक्त किसने बनाया होगा यह बता सकते हो वैसे बहुत लोग थे और देखा जाये तो राय माइल्ड स्वामी इन से पूछते हैं भाई साब वह माइल्ड स्वामी घर में है क्या माइल्ड स्वामी वह अंदर ही है जल्दी जाओ नहीं तो निकल लेगा चला जा अचा अधे पापी लोग यहां पर इनको साधा दूद पिला रहा है और खुद बाहर रोज मिल्क पी रहा था आप हम लोग वह माइल्ड स्वामी से मेरे पिता जी को जानते हैं आप लोग भी नहीं दूद पिला दिजिए शाहिद चले जाएं चलो आओ हम लोग बाहर चलके रोज मिल्क पीते हैं चलो चलो पिलाओ भाई सुनिये आप रोज मिल्क नहीं पीएंगी जाहिए चाचा चाचा भाई आपको तो लोगों के मरने का टाइम पता होता है ना इनका अभी कितना टाइम बागी है कि यह अल्रेडी डेडलाइन पर ही है जो भी पूछना है फटा-फट पूछ लो यह है कि अ कि अ एए जब इसे तरफाजा बं करो तुम भी जाओ हो आप दो अब पूछो इसे हम मरने से रोपते हैं चाचा ये क्या है चाटे इसे आपने ही बनाया है ना इसे किसने बनाने को बोला था उसका उसका नाम क्या है चाचा बनाओ ना उसका नाम क्या है उस समझ में नहीं आ रहे थी नहीं बता चक्रा इसे किसने बनाने को बोला था dollar gotta jee वेश्मनी क्या-kya, हाटके उचह हालना तोँ ने ऐसकीको ड़ेस बवा अच च्चचचचचच अ- कि उस बुढ़े ने मरने से पहले कुछ भी डंग से नहीं बताया पहलियां बुजाते हुए हमें गुमा कर चला गया लास्ट में वो आदमी मरते समय कैलेंडर को देख रहा था मुझे तो लगता है कि वो क्रिष्णा की तस्वीर को देख रहा था कि इसा नहीं चता है कि उसका नाम राउत्र कृष्णा हो सच्था लिकिन इसका क्या मतलब हो गा कि ऐसा हो सकता है कि वो कोई लेडिस हो इस बात में भी दम है मैं समझ गया कुरुष्णा के बाप का नाम से शुरू होता है ना दुबारा ऐसा सडेला जोक मत मानना वरना हाथ भी नहीं बचेगा देरा हसना बन करो और जारा सीरियस नी सोचो यार सही बात है यह जगे बराबर नहीं है अंदर जाकर सोच कर आता हूं अगर वो वहां था तो फिर यहां पर कुछ स्वाज में नहीं आ रहा है अरे आप तो माईल स्वामी हो ना जान जाने के समय मैंने जो इशारा किया था उससे तुम लोगों को कुछ समझ में आया क्या वो कृष्णा ने बिलकुल करेक पकड़ा है हम जानते हैं वो ठक ठक ना स्टेथोस्कोप है वो ऐसा है क्या उसका नाम स्टेथोस्कोप कृष्णा है डॉक्टर डॉक्टर कृष्णा हम समझा मेरी समझ में आ गया है सुनो भाजे उस घर में क्या हुआ क्या नहीं हुआ अभी भी समझ में नहीं आ रहा है क्या है समझ म है डॉक्टर जॉन कह सकते हैं लेकिन सबसे पहले पेट पुजा की जाए बहुत भूग लगी है तुमारा दिमाग तो सुपब है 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 तुस टथोस्कोप यार आपको केसे बता है क्या हुआ भानजी सच में और एक कबरस्तान की कसम मैंने ही समझाये उसे अरे जाना भाई क्य अरे मैं ट्विंकल रामनाथ बोल रहा हूं रामदास कहा है क्या है है साउंड बढ़ा रहे बोलो माजी रामदास कहा है अरे वहां पर गाड़ी किस ने स्टार्ट किया आप करने को बोलो नहीं भाई माजी रो रही है का कहें रो रही है अरे रामदास कहां इतना ही पूछा तो रोने क्यों लगी उसे मारे पूरे दस दिन हो गए हैं तो यह राज भी अमें ठाटी नहीं हुई मैं उस सदमे से अब तक बाहर नहीं निकली फोन करके पूछा भी नहीं कौन है तू बेटा किसका बच्चा है अरे यह बुढ़िया क्या बोल रही है भाई उसके फोटो पे हार चड़ा हुआ है लगता है वो मर गया मर गया तो फिर उस सिके को आखे निकाला किस ने है लगता है कोई बहुत बढ़ा प्लान बना रहा है भाई इस बुढ़ी का क्या कर रहा है अरे बुढ़ी है वो हलो हलो अरे उस बुढ़ी का क्या किया मार दिया भाई एक दमें बुढ़बा खोद तुम लोग मेरी आवाज नहीं सुनोगे तो किसी को भी गोली मार दोगे भाई बुढ़ी मरी नहीं है भाई जस्ट मिस गलती से अच्छा काम करके जस्ट मिस कह रहा है अब जल्दी से हाओ ए टकले इसे उठा ठेक है भाई ए फोटो खीच पूछो इनसे डॉक्टर कृष्णा नाम के सारे लोगों की लिस्ट मुझे चाहिए वो सब तो ठीक है लेकिन आप लोग कौन है डॉक्टर है नो तो फिर पूलीस है क्या नो तो फिर पत्र कार है नहीं आप लोग कुछ भी नहीं है तो फिर मैं क्यूं आप लोगों को दूँ इसके लिए ठीक है दे सकता हूं डॉक्टर कृष्णा खाना खाया सिर्फ कॉफी पी है पान खिलाओगे क्या हूं एक सिंपल से प्रिंट आउट के लिए एक हजार रुपे ले रहे हो कल चार हजार खर्चा करना पड़ेगा देखना है क्या देखो भाई तुम्हारे आवाज उती हो रही है ऐसी रहेगी क्या करेगा क्या कहा ए मेरे पहचान का है क्रिष्णा मुल्य वाला उसे मिलेंगे क्या हां अब आप लेकिया तो सबसे इसी तरह रिश्वत लेता होगा ना तभी तेरे सर पे एक भी बाल नहीं है इस डखले से धेजा के भा तो यह प्रिंट आउट की राख है अब अब यह तक्ले यह कैसा प्रिंट आउट है इसे कहते हैं काल चक्र जा समझे में अब एह इस पूर थाउसन रुपीज हमाँ हम्? सार, जाने दिजे, और पाप्पी स्पेंडराए पेड़ाए नालीमे प्रिट आओ निकालूँगा यह क्या है? पागल हो गया क्या? मेरे उपर वा? का अगया? रुक, पागल कहीं क्या? रुक, बागता किदा रहा है? रुक, ए, क्या कर रहा है? रुक, अरे क्या कर रहा है? आपने अच्छी तरह से दिखा, जो सफेद रंग में था वो भूती था ना? अरे हाँ भाई, उस पेपर के अपने हाथ में ना आने की वज़े वो आत्मा ही है मुझे तो वो इलमुराई राजा की आत्मा लग रही है अरे तू भी ना ये चिरकोट, वो ऐसे आल तुफल तो काम नहीं करता, समझा गया? वो आएगा तो बैन बजादेगा ये तो कोई लोकल भूत का काम लग रहा है लेकिन मेरे हिसाब से वो आत्मा यहीं कहीं आसपासी है अरे वो तो हमारे साथ ही है ना मजाग छोड़ो, ये एक्स्ट्रा आत्मा है मैं कुछ करता हूँ, मैं उससे मुलाकात करता हूँ तला गया लगता है लगता है सब लोग यहीं पर हैं एक, दो, तीन, चार, पान, छे, वाफ, आत, नाँ दाट, लगता है, सब लोग यहीं पर हैं तुल मिलाकर हम लोग 132 लोग थी ए बड़े पापू अपने ग्रूप में कोई नई आत्मा आई है क्या अरे तुम क्या यहां बात कर रहे हो मरे हुए लोगों को लाकर यहां हंगामा मचा रहे हो कोई चूपी नहीं रह रहा है बात कर रहे है गाना गा रहे है क्या चल रहा है क्या कर रहे है नाच रहे है अब समझा सारे के सारे सठिया गएं बापू देख कैसे भाग रहे है आप स्कूल के बच्चों के जैसे भाग रहे हैं ये हो क्या रहा है ये कौन है आपको मैंने कहीं देखा है कौन है आप अरे भाई वो बुक में कुछ तो लिखा था ना हाँ यार कहा गया कौन है आप मैं डॉक्टर कृष्णा तुम भी मर गये क्या तो तुम मरने के बाद इन्हें क्यूं परिशान कर रहे हैं मैं सिर्फ हाथ लगा कर मर गया और इन्हें लेने जाने दूंगा क्या नहीं सुननोंद की बाद क्या बच्चों के जैसी बाते कर रहे हो तुम तो उठाने ही पाए सिर्फ छू कर मर गए और लोग बचे हुए है तो तुम्हें जलन हो रही है कुछ भी बोलो मैं सुनने वाला नहीं मैं कुछ बंदोबस्त करता हूँ कि दोस्ती आत्माओं में भी होती है तुम आप्रेशन के लिए कैची उठाते हो और यह आदमियों को मारने के लिए चाकू पकड़ते हैं देखना चाहते हो क्या है है चले जाओ यहां से अगर मैंने छोड़ भी दिया तो इल्लब मुरे राजा उन्हें नहीं छोड़ेगा इसमें नहीं है यार ले वापस आ गया देखा उसमें लेकिन नहीं है है न इस किताब को लिखने वाला वो डॉक्टर ही है वो चमतकारी सिक्का उसी के पास है खुझली की एक्टिंग करो कुछ गलत मत करना अरे भाई आप से बुल रहा हूं क्या भाण्जे मुझे इस तरह से चद्दर ओढ़ा कर यहां पर ले आए मैं बीमार नहीं हूं फिर भी बीमार कर दिया अरे नर्स को बुला कर दिखाओ मुझे और जब आपको जाते मैं बह यहां तो तलवाइन पोल रहे हैं और हास्पिटल को उठा लिया है और यहां प्लीज गुद्मारी है मिस्टर मो डॉक्तर वह मो नहीं तो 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 लवाइन तो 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 नजदिक आई यह ए इसके दिल की दड़कन तो सुना ही नहीं दे रही है लगता है इसमें कुछ प्रॉब्लम है पहले जब तुम्हारे पापा रहते थे तो बहुत अच्छी तरीके से चेक करते थे सही तो काम कर रहा है इधर आई है कुछ खास नहीं लगता है इनकी हार्टबिट थोड़ी स्लो है आप मेरे डाड़ी को कैसे जाना अरे कैसे नहीं जानूंगा भाई तुम्हारे पापा और मैं स्कूल के जमाने में साथ साथ पड़े हैं तुम्हारे पापा डॉक्टर बन गए बांजे जब में इनके घर जाता था तो यह चोड़ा बच्चा था आफ चड़ी में गूनता बने के बाद मैं तुम्हारे पापा से मिल नहीं पाया आखरी बार मैंने तब देखा था जब चमतकारी सिक्का लेने जा रहे थे उसके बाद फिर कभी नहीं मिले पाई मेरी माने भी उसके बारे में कई बार बताया पुझा पुझा इन फैक मेरे पापा पुराने जमाने के चीजों में पहुत इंट्रेस्टेट थे जानता हूं जानता हूं सुना उनके बारे में नहीं चीजों को छोड़कर पुरानी चीजें जदा अच्छी लगती थी लगता है ये मेरे कप पुश समझ बैठा एक बात जानते हो उन्होंने अपने पुराने चीजों के लिए गाहों के बाहर जाके एक घर बनाया हुआ था चोटा नहीं बड़ा सा तेरे पापा को जहां रखा था वो घर कहां है अ सीधा सा तो सब्साइब कि नहीं है अब लोग कौन है हम सभी लोग मुर्दा है अच्छा मजाक है अच्छा मजाक कर लेते हो तेरा रुमाल निकल के उसके नाक में डाल डाल जल दे कबसे पकपक कर रहा है यह तो गया अब जबाब कुन देगा अब बन कर अच्छा सुन इसको लेकर तूप पीछे से आजा और हम लोग आगे से आएंगे वही सब के लिए से कितने दिनों से तुझे थोड़ रहा हूं शादी होने के बाद भी दूसरे आत्मे के साथ गों रही है हां हो नहीं है घूर क्या रही है दिमाग में बात नहीं कुसरी है इसके साथ गोंने से बहतर ये होता कि घर पे जो फासी का फंदा लटक रहा है ना उस पे लटक जाती है और मर जाती तू ए आधा ना नहीं आटा सकता गिर जाओंगा मेरे ही बीवी के साथ गों रहा है और उससे जबान लड़ा रहा है हां हां मैं इतना कुछ पूछ रहा और कोई भी जाओंग नहीं हां राइडर यारे गंचकर इतना बड़ा गुंडा है तू और मुझे ऐसे मार रहा है तो इस बैचारी लड़की को किनना मारा होगा आज देरी बारी आज वे लूसे कि मुझे आज बलाई आज जे डिकल दो चलो जाबस सभाट गरे तो अ आप लोगों मुझे यहां क्यों लाइग राइग क्या चाहिए आप लोगों को वो शमतकारि सिक्का मेरे पास नहीं है हम जानते हैं वो तेरे पास नहीं है तेरे बाप का जो बड़ा घर है न वो कहा है और वो छोटा घर कहा है तुझ चुप रहा है तुझ इसे अंदर ले जा झाल रहा है जह सबस्वेड़ है झाल मानते वह दो क्या है तुझ आँ आँ झाल आँ झाल दो कि जो आँ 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 आरा इस प्रूर अग्दा अग्राथ म सफ्लेविगे निया य को आँ रहा है प्रिंकल रामनात बोल रहा हूं है यह नियूस बन और यह गहना बजाchemical है रहाय कि बात कराए रहे है यह जोता वाहिन कुन की देना छोटा वाला कैसा है ìnत कि बाइं यहामापगाई RICHARD तेहां जोतरा यह करता वाहरा हुला हूष कर दिया है अब देट में कौन बोल रहा है उसको भी गोली मार भाई वही है भाई उसे गोली मारा भाई पर उसे कुछ हुआ नहीं क्या फिर से जस्ट मिस हो गया बगल में जो है उसको मार दे उसको मार भाई जो यस में इम हो एग dir एक चानकी डिल मो में। चानकी डिल में। आपकेश ऑल्लू बनाइन तेले को हाँ। यहां पर कोई बताएगा इन लोगों को बहुत चर्वी चड़ गई है लगता है हमारा मजाक उड़ा रहा है एक काम को उन सब को उठा कर लाओ हम यहां टॉर्चर करेंगे एए चल उठा कर लाने के लिए बोला ना तो हमको उठा करने का चलो अश्वाद कर दो हम कर दो है यहाँ यहाँ नजगे झाल आए मत बदू है जाए झाल अजगे कर लिए यहाँ यहाँ आपके अजले कर दूज के लिए यहाँ अजगे पड़ शेयों। कि इसको भी उठाकर लिया आया क्या कि अधिक फिल्म है एक टो जैसा यह अरे कलाकार तो कलाकारी होता है न वेश्वनी देखा तुम्ने पर पर गया वो लोग आपकर लिया और यह प्रिश्ना की फिल्म देख रहे हैं यह जी तो मैं मामा अरे भान्जे वह गाना इस सीन के आ तुम्हे याद है क्या यह जब से तुम लोग आए हो चिला रहे हो मगवान के लिए छूप हो जाओ यार इन में से कौन हमारा मजाक उडा रहा था भाई सब लोग ही उडा रहे थे हुडाने द ट ट अचेय कर तू पुलीसवाला को ब्यवकूप बना सकता हैं हमको नहीं बना सकता है वो चमतकारी सिख्का कहां है तेरे से बात कर रहा है उससे तेरे से पूछ रहा हूं कहां है वो चमतकारी सिख्का अच्छा वो चमतकारी सिख्का उससे तो हमने अभी निकाल आई नहीं है तो फिर तू ऐसे नहीं बताएगा अरे मैंने बता तो दिया इसने बताया क्या हाँ ऐसने जो बोला जब रहा हुजिए आपने जो पूछा और इसने जो बताया वो अलग था इसने वह नहीं बोला जो वह वो बोला था को टौकशीम कर रहा है इसलिए टालिया बज बज रही है लेकिन इनि लग रहा है कि तू मेरे लिए कॉमेडी कर रहा है और यह लोग मुझे कॉमेडियन समझ रहे हैं समझाद है इनको नहीं तो मैं सीरियस हो जाओंगा यह बहुत जादा बोलता है इसको चुले में डाल देना ठीक है बाई सब्सक्राइब करें यह बाई यह डॉक्तर की क्लिनिक के पोस्टर्स यहां क्यों लगे हैं अरे सुनो काका किया है अंदर आप पता चलेगा अरे मैं आ रहा हूं ना अंदर इसके साथ क्या होने वाला इन सब को दिखना चाहिए अगर किसी ने कुछ बोला तो सीधा सार उड़ा देना का चलो मैं त्यार हो तुम करना क्या चाहते हो तुमको हप्ते की पगार मिलती है या महीने की तुम उसकी तरफ देखो उसे हम रोजी देखते हैं आज तू देख ले तुम लोगों को टॉर्चर करने वाले हैं अरे थोड़ा डरो ना यार अरे काका एसी उदार रहे तो मैं इलर क्या करूंगा बोला ना बैट है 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 चल मेरे साथ हाथ कि यह हंडा मेरे सामने किस लिए रख रहे हो काका तेरा खुद निकाल के इसमें भारूंगा ओ चे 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 लगता है काका का यही काम है हुआ है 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 यह एक परेट नेरा भी नंबर आएगा अर्चन बातरोंग जाना यह जा क्या हो क्या लांस कर रहा है अरे काका तुम्हारे तो सर के बाल जड़ गए चमेली का तेल लगाओ ना नहीं समझा सिर में दिमाग नहीं है क्या तेरे अंदर तो खून ही नहीं है अरे खून कैसे आएगा हार खोलोगे तब तो पता चलेगा ना कि खून आये की नहीं आर मात्या मैं तरुका भी समझा दे रहा हूं अगर मेरा दिमाग खुरा वहा ना इसमें से खून क्यों नहीं आ रहा है एई नहीं आ रहे तो तुम्हें क्या परिशानी है खून चाहिए खून चाहिए तुम्हें आइची है लो और दिखाता हूं अब समाज में आना लगता है जल्दी काम हो गया अभी तुझे बताता हूं में पहले से बोला था ना मत्मार मत्मार मेरी बात नहीं सुना ना नॉंसेंस ब्लड़ी फूल किना ना में लिए नॉंसेया जहीं से बोला। क्या चल रहा है देख उसको क्या हुआ है वह हमारी गाड़ी से भाग गये भाई तो चाभी को गाड़ी में छोड़ दिये जी भाई वात क्या बात है पिट्रोल विग रहा था ना आदा भरा हुआ था भाई और हवा फूल टाइट थी भाई अहां मेरे जुते में कुछ है क्या देख अरे स्टार्ट करके देदे ना था ना समझ गया भाई कार में जीपीएस लगा पता करूं कहा है ठीक है अरे इस सिगरेट कान में लगा कर पीता है क्या जड़ा दिखा तो मेरे प्यारे ट्विंकल लामनाथ भाई, आपको इन लोगों ने लिखा है कि क्यो बे, तु इतना बड़ा आदमी बन गया है क्या, हम लोग कपसे बोल लें कि हमें सिक्कर नहीं मिला है, ये बात तेरे को समझ में नहीं आ रही है क्या, हाँ, इस सर की कसम खाके कह रहा हूँ, आम उसे अभी लेने जा रहे हैं, तेरे को जो करने का कल ले जाके अच्छा, एक बात पुछनी थी, ये ट्विंकल लामनाथ का मतलब क्या होता है, मैं अब गाउ जाकर वापस आ रहा हूँ, तब तक तो अपना नाम बदले, नहीं तो मैं तरह कुछ गंदा सा नाम रखने वाला हूँ, समझ गया, भाई, मिल गया भाई, मिल गया भाई, जी काम वरम से आगे जा रहे हैं, इसके बारे में आप क्या सोच रहे हैं, बात को जितनी देर खीचेगा ना, उतनी देर में वो लोग दिल्ली पहुंच जाएंगे, जा गाड़ी तैयार कर, जाता हूँ भाई, अब भी जाता हूँ, भाई, आपने ही चल रहे हैं क्या, यहां क जाता कुछ इंत जाम कर और चल चल, इंदर जा यही है वो कमरा, तुम्हें जो चाहिए जाके ले लो, अरे, यहां बहुत गर्मी हो रही है, मैं अपनी गाड़ी में जाके बैठूं क्या, तु किदर नहीं जाएगा, बैठ इदर, बैठ, तुम लगो हाँ पर देखो, भाई, आपने यहाँ देखो, भाई, आपने यहाँ बाई, यहाँ देखो, भाई, भाई, यहाँ इतरा आओ ना, यहाँ देखो, जाए, एसा लग रहे हैं कि यहाँ होगा, यई थिम लोग चरा आंजो मैं से कोल करते हूं हम लोग क्यों बाहर जाए कंगा ना कौलो इसे इचा हम देखेंगे लगन का मुझे बैसया लो पन now । य में आका लो डडन का मुझे अगर किसी ने देख लिया तो उसे चूने का मन करेगा उसमें शक्ती ही ऐसी है इसी लिए कहा था इन लोगों से मैंने सब लोग बाहर जाले जाओ अगर कि अगर कि अगर कि चलते हैं क्या चै इसको क्या हो गया उदास ही है किया हुआ भाई तुम दोनों ने सक्के को चूआ क्या कि अब अब ने देखा नहीं कि अरे यह अंधे हैं कि मामा मस्ती मत करो चलो चलते हैं यहां से आया जल्दे चलो टाइम हो रहा है आया कि अब वर से भी आने को बुह जॉन उन वह सिख्का मिल गिया है अमांट में जो बोलता हूं वह लिगया जा कि अब कर दो अब कि यॉ थे तरह या हो गया है अजली के लुए अजली के लुए हेलो जॉन हम लोग आ गये हैं हम लोग भी पहुंच रहे हैं है है इस वेटिंग फारास विद दक्वाइब आप बिल्कुल सीधे आओ यह डिपर मार इंदे क्या लाइट ओन कर रहे हो हां जॉन हेलो यह हमार अस्टाइल है भाई आप उनको यह सिख्का दे दो और पैसे लिगे आना क्या हुआ है जरा उना देखो हाँ वो पुराना ट्रक है तो उससे क्या आ गया मुझे याद आ गया कि हम लोग कैसे मरे थे इसी गाड़ी ने आमें कुछ ला था हाँ मामा यह गाड़ी तो खुदी मरी हुई लग रही है इसके बारा था क्या क्या मस्ति कर रहा है उस ट्रक में तो ड्राइवरी नहीं है याद् क्या है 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 कि आज बंद कश कर आ यहां कि मरें निशस्याहदες से कोई फाइदा नहीं है यहां से बच निकलने का उपार सोचें कि तो हिश्च तुम्हार पास्य है कि नहीं को अ कुछ और प्लाइन क्या कि तुम्हारे पीस्ज histor को हा जखुट है खर दो किर दो, नसी चाहला, फिर दो ऑफ। पुर्चाण गड़ए ंसी बारत एफ। सबस्क्तषयां सिर्चाण बार्फ। झार खिर्चाण बार्फ़ गयर खरी कि अबेड दो बारत जाएंग। तैंद। जपके वधर कोपा जसाल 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 जद सिर्ड़ mild Uh जस सिर्ड़ंज से जसाल जह जँ जसाल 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 कि अजिए लुटरो ही यहार! कि अजय नहीं अाय। तो आ रहे थे कौन है अब क्या हो गया अरे यह वहीं बुट्डा है यार कमल कैसे हो कमल अरे बोलो कुछ क्या होँ तुर्स एक श्रीवात बहुत्ड मैं यारे आप लोग मुझे बार-बार दफनाते रहते हो मैं जो मर गया हूं तुम जिन्दा हो भी क्या कौन है यह दोनो यह दोनों क्या आया उन इंसानों को एंसक्यों बोल रहे हो तुम दोनों एक हजार साल जी हो ए तमिल भाई दरो मत ये लोग भी ना सिका चुकर मने के दर से कपके भाग रहे हैं क्या बोले तो फिर मैं अपना दिया हुआ अशिरवात वापस लेता हूं जिसने हम लोगों को मारा है वो तुम लोगों को भी जरूर मारेगा अगर वो सही लगाऊंगा ना यह बांजे ऐसी बाते मत करो ऐसी बात करूंगा यह कभी से हम लोगों को मजा खुड़ा रहे हैं अरे बांजे तुम समझ नहीं रहे सिक्के के बारे में यह सब जाए अगर इसे मालूम है क्या करना है तो यह हमको उसे बचा सकता हूं उसके लिए एक रास कि तलवार से निकले हुए उस क्यमतकारे सिक्के को अगर हम वहीं रख देंगे तो क्या वह हमारी जान बख्ष देगा निश्चेत रूप से अचाचा वह चगा कहाँ पर क्या हुगा विशाप करने जाने की सोच रहे हो क्या वो अभी नस्दिक पहुच गया है क्या किसे इंगी चुल में तमिल में डब कर रहे हैं क्या मुझे राद आगया मुझे मार्च वाली गाड़ी भी है मुझे मारी तुम्लोगों को भी मारे जिए आप तुम्लोगे आशन निकलगा में तुम्लेगा क्या प्रफ़ एंग प्रफ़ एंग तुम्लोगे प्रफ़ एंग कर दो कि दिखा जाज़ने अख़े शुद्धित कर दो कि अधर जाज़ने अधर कर दो को दो जो जो को जो कि अधर को दो किक्ष्वर सुंदरम ने पहली बार उस्चमतकारी सिख्य को बाहर निकाला था यह उसी की गाड़ी है इसलिए राजा की आत्मा ने इसे पकल लिया है इस इसना ही नहीं है इस गाड़ी का बहुत शौपिंग था आज पागल आद्में कैसे गाड़ी चलाता है उपर लोहा लगा है गाड़ी अंदर कैसे जाएगी ड्राइवर नहीं दिख रहा है एउसाट देख ड्राइवर उधर ही होगा आज़क्षा ओ ड्राइवर इदर आ आधा गाड़ी छोड़के कहां चला गया था रहे इहां ड्रा कि यहां हम तीन लोग ही है तो गाड़ी किसने चलाया होगा है यह वाली गाड़ी हम चला रहे थे तनिक इसको पकड़ों थे अरे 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 इस खटारे गाड़ी का ड्राइवर है निकालने के लिए बोला तो बोलता है कि पाइलेट है आप ही बात सर बात करो ना सर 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 हम अमरीका में पाइलेट हूं सर पाइलेट की नौकरी मिल जाएगी तो तिरुपती पैदल जाओंगा ऐसा मननत माना था अच्छा इदुनों बुडबत हमको रास्ते में रोग लिए और गाड़ी का ट्रैबर बना जिया सर इतनी इंसल्टी करती अब डरो मत उस्चमतकारी सिच्य का अंत नहीं है इसे धके लो इसके अंदर ही समाधी है ए तु इधर आ अरे तुम लूपी आओ हाँ चल जो रहाँ है अरे चल्ला है अरे अरे तंब लेगा अरे ट्रीकल आगे अरे अरे प्रींकल आगे अरे कर दो ड़ी जो चल्टी पर सकता अज तक मैं सिर्फ एक माईक और श्पिकर से कोई बिडिल कर लेता था लेकिन अज पहिला मौका है कि हमको इस पॉर्ट पर आना पड़ा अब भाई मैं रख लेता हूं बताओ चमतकारी सिका कहा है एक मिनट क्या हुआ मेरे पास भी है अरे इंटो हमारा ही लगता है अच्छा एक बात बताओ अपना गन उनके पास कैसे गया है तुमारी गाड़ी में से लिए हमने हमारे सवालों का जवाब उत दे रहा है और तुम चुच्चा पहुआ अरे क्यों शूट किये हम लोग बात कर रहे थे ना आप कर दो भाई गल्पी से ट्रिगर दब गया अच्छा होगा बातों से सॉल्व कर लेंगे बात करने जैसा कुछ भी नहीं है हम गो चमतकारी सिक्का चाहिए मुझे वो सिक्का नहीं चाहिए अरे तो अच्छी बात है क्लाइमेक्स तक जाने के ज़रूरत ही नहीं पर इसमें प्रॉब्लम है अब वो कौन है अरे क्या हो रहा है तुम लोगों को क्या हम पागल लग रहे हैं नहीं सर उस चमतकारी सिक्के को हमने चुआ है उससे बचने के लिए यहां आए हैं हां सर आपकी गाड़ी अच्छी कंडिशन में थी इसलिए हम लोग बजगे वहना वो पुराना खटार ट् कहीं तो ऐसे ट्रक को थीप अधार है उसी ट्रक पर लिफ्ट लेके तो हम लोग आए हैं अरे इनके बारोसे पर हम गाड़ी लेकर यहां आ गये हैं वो जो ट्रक है ना वह भूत ने चलाया जानते हो इसलिए उसलिए उसे भूत बोलोगे क्या बाई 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 सब देखन है चिंता करने के जरूरत है वह भूत अरित भूत प्रेट की कहानी मत बताओ है अब चुप चाप हमें वो चमतकारी सिखा देदो सर मेरी बात मानिये सर अगर भूत आएगा तो हम देख लेंगे चलो दो ठीक है सर मैं चमतकारी सिखा यहां पर रख देदा हूँ उसके बाद उसे आप लेली जी ओके है न तो तुम उस सिख्य को इसके नीचे रखोगे फिर वो मेरा हो जाएगा सही कहाना जी आंसर चलो ठीक है रख दो बेले लूँ चली कल रख दो नीचे तुम लोगो को चलो चले क्या भाई तुम बहरा है क्या जाओ जाकर खका लगाओ तुम लगाओ तुम लगाओ तुम लगाओ तुम पर विश्चमतकारी सिख्य को लोहे की तलवार के उपर रख दो एई सुन रहे हूं ना चल्दी रख दो हुआ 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 है बहुत बढ़िया अच्छा किया तुम्हारे जान बच गई काम खतम हो गया ना अब मैं इस थिक्के को ले लूँ अरे टूंकर यह लोग इतनी आसानी सा शिक्का दे रहे हैं चलो हमको क्या ले लेते हैं अरे इसे तो कुछ भी नहीं हुआ है ले लिया कहा है भूत इसी के लिए आयते भाई शुरंत उठाना था ना अरे मैं उठाने ही वाला था लेकिन आपना गं थी ना इसलिए तुमको उठाने दिया ओके बिना लडाई जगड़े के बिना सर फुटे डील कंप्लीट क्या ब लाओ लाओ लाला लाओ ला monsters लाज लाओ लाओ यह वो पेसको बैग याश कग्लाँ क्यों भाई आद ये लेगेश तुम्हारे घर पे पहुंचाना पड़ेगा क्या इसके अंदर क्या रखे हो बहुते भारी है अब अरे ये पकड़ा है अरे ये पकड़ा हुआ थेक्यू सिर्क अठीक इंचा है कि शुरू में मैं चिट रहा था कि आप सब लोगों को क्यों बुलाया लेकिन अब आप लोग सब ऐसे चाह रहे हो कि सोचकर बहुत दुखर है ये बामा आपका जाना जरूरी है क्या बांजे तुम लोगों ने जो काम दिया था वो पूरा हो गया आप जाना पड़ेगा ना पुराने जमाने के कवी ने कहा था बामा सिर्फ इसे गाड़ देखिया है वाई तेरे हो रही है जाके तुम आराम करो जाओ अरे यार पहली बार ये लोग दिल से बात कर रहे हैं फुरा सुनके जाते हैं ठीक है बांजे अब हम लोग जा रहे हैं मैं चलता हूँ मेरे जाने के बाद ये संसार इसी तरह हमेशा चलता रहेगा करोगे तुम्हारी शेयर में कांधी चौक में तीसरे गली में मेरा भार है वहां मेरे बीबी रहती है बहुत सालों से फटी भी साड़ी पहें ती उसे इक साड़ी के लिए तो तक है तुम्हारी डूड़ी वांपर होती है कि यह दोस्त आप तो कुछ रड़के को याद कर रहा तो अब यह तुम्हारा लिए मैं ही हो जानकी है बहुत दिनों से तुम मेरी आवाज सुना चाहते हैं यहीं है मेरी आवाज तुमसे एक और बात कहनी है आवाज सुना इस आवाज सुना अपने तुम्हारा याज यही है क्लादी के स्वार रहा है कि इतार कर वह तो कोई लट्की मिलेगी तुजा भी ताल पापाई तुम रो रोर हैं लेकिन मैं नहीं रोसकता आखो में आसु यह नहीं है अपको हुग भार रहुग आस bara कर दो